नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel tulips tips for you पर। दोस्तों, कुछ व्यस्तताओं के कारण आजकल आपसे रूबरू होने का मौका कम मिल पाता है। अभी लेकिन विंटर वेकेशंस चल रहे हैं और थोड़ी सी तबीयत भी नासाज है, तो सोचा क्यों ना बैठे बैठे गमलों के कलर ही किया जाए। तो ये मेरे पास ये एक्सटीरियर इमल्सन जो एशियन पेंट्स का जो होता है वो पड़ा है पहले से ही वेस्टेज मेरे पास ये, और इसमें मैं डाल रही हूँ ये स्टेनर, ये भी एशियन पेंट का है, ये मैं ख़रीद के लाई हूँ। इसको मैं ब्रिक रेड कलर बनाना चाह रही हूँ कि मेरे गमलों पे जो है ब्रिक रेड कलर हो जाए तो अच्छे लगेंगे। आपके पास भी अगर इस तरीके का कोई भी डिस्टेम्बर या एक्सटीरियर इमल्सन बचा हुआ हो तो आप अपने गमलों को पेंट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, देखते हैं कैसा क्या कलर बनता है और किस तरीके से मैं पेंट करती हूँ। इसमें मैं थोड़ा थोड़ा मिलाती जा रही हूँ। ये देखिए पुराना है मेरे पास ये इमल्शन जो है, तो थोड़ा पतला भी है। आप चाहे तो गाढ़ा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गाढ़ा मैं ये कहूँगी अगर आप ज़्यादा गाढ़ा यूज़ करेंगे तो उसकी पपड़ी बन बन के जल्दी से वो अपना जो गमला है उसका पेंट ख़राब हो जाएगा। और ये जो मैं आज कलर करूँगी ये सारे मैं करूँगी मेरे बनाए हुए गमले जो कि सीमेंटेड पोट्स मैंने आपको पहले भी दिखाए, उन्हीं पे कलर करूँगी। आज मौका मिला है मुझे उन पे कलर करने का। ये देखिए मैंने लगभग ये सारा स्टेनर डाल दिया, लेकिन अंदाज़ा मेरा सही नहीं था। ये लगभग तीन चार लीटर स्टेम्पर है और इसमें मैंने डालने के बाद में पिंकिश कलर हुआ है, तो मुझे लग रहा है ये बहुत अच्छा नहीं लगेगा गमलों पे। लगभग एक लीटर पे मुझे ये स्टेनर डालना चाहिए था, तो आप ये गलती नहीं करें। मैं इसमें से लगभग एक लीटर निकाल लेती हूँ और इसमें दूसरा स्टेनर मिलाती हूँ। ये देखिए लगभग एक लीटर मैंने अलग बकेट में निकाल लिया है और इसमें ये वॉयलेट कलर का मैं स्टेनर मिला रही हूँ। अब देखते हैं इससे कैसा कलर बनता है। अच्छे से इसको मिक्स करना है और पूरी जो बोतल है मेरे पास वो मैं डाल रही हूँ इसमें। देखिए ये मैंने पूरी बोतल डाल दी है लगभग एक लीटर में और ये शानदार सा कलर वॉयलेट कलर आ गया है। इससे जो गमले पेंट होंगे वो बहुत सुंदर होंगे दोस्तों। तो आप ये गलती ना करें, ध्यान रखिए। लगभग एक लीटर आपको ये एक्सटीरियर इमल्सन लेना है और उसमें आपको स्टेनर मिलाना है जो कि मार्केट में चालीस से पचास रुपए के मिल जाते हैं। ये देखिए मैंने बिल्कुल पतला पतला घोल लिया है। ये देखिए इसमें मैं फर्स्ट कोट कर रही हूँ, बिल्कुल पतले पतले। और ये जो मैंने ब्रश ली है ये लगभग पाँच से छः इंच चौड़ी ली है। आप चाहे तो दो से चार इंच चौड़ी ब्रश अगर आपके पास है तो आप उससे पेंट कीजिए, वो ज़्यादा बढ़िया रहेगी। ये देखिए मैंने इस पर पहला कोट कर दिया है। आप सोच रहे होंगे कि बिल्कुल लाइट सा कलर आया, क्योंकि गमलों का कलर पहले से ही डार्क है और ये भी डार्क सा कलर नहीं है, इसलिए थोड़ा सा ये लाइट लाइट लग रहा है। जब इस पर दो या तीन कोट कर देंगे हम तो ये कलर बहुत अच्छा लगेगा। और अगर फिर भी आप चाहते हो कि आप अपने गमलों में चमक ज़्यादा लाएँ तो उसके लिए आप क्या करो, या तो इसको ज़्यादा गाढ़ा लूँ, लेकिन मैंने पहले भी ऐसा यूज़ किया है गाढ़ा, तो उसकी पपड़ी बन के जल्दी जल्दी उतर जाती है। तो मैं तो आपको यही राय दूँगी कि आप पतला घोल बनाएं, चाहे उसके आप दो या तीन कोट कर लें। ये देखिए, जैसे मैं पहला कोट कर रही हूँ, ये अच्छे से जब ड्राई हो जाए तो इस पर आप दूसरा कोट कर दीजिए। और फिर भी अगर आपको लग रहा है कि गमले का कलर हल्का है, बहुत गाढ़ा नहीं, ये तेज़ चमकदार कलर नहीं है, तो आप उस पर तीसरा या चौथा कोट भी कर सकते हैं, वो काफ़ी दिनों तक गमले चलेंगे। दोस्तों, आपको मैं ये ज़रूर सजेस्ट करूँगी कि कई लोग इन पे सीमेंटेड पोट्स पे जो है ऑयल पेंट करते हैं। तो ऑयल पेंट आप करेंगे तो उनकी पपड़ियाँ जल्दी उतर जाएगी, ख़राब भी जल्दी होंगे वो धूप में। एक दो दिन, चार पाँच दिन तो वो नए नए लगेंगे, उसके बाद में लगभग महीने बीस दिन बाद में उनकी हल्की हल्की पपड़ियाँ उतर जाएगी और उनका वो शो नहीं रहेगा। तो मैं आपको ये राय देना चाहूँगी कि आप अपने सीमेंटेड पोट्स पर इस तरीके का एक्सटीरियर इमल्सन करें, क्योंकि ये बारिश से ख़राब होते नहीं हैं और इन पे काई वगैरह लगने का भी खतरा कम रहता है। तो इस तरीके से आप डबल कोट या ट्रिपल कोट कीजिए और जो गलतियाँ मैंने की हैं वो आप नहीं करें। लगभग एक लीटर में ही आप घोलें, बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत ज़्यादा पतला घोल भी नहीं करें, वरना आपको करने में दिक्कत आ सकती है। ये देखिए, मेरे सारे पोट आपके देखे हुए हैं, ये मैंने खुद ने बनाए थे और आज मैं इनका वापस अपडेट इसलिए दिखा रही हूँ कि कई लोग कहते हैं कि ये चलते नहीं हैं, टूट जाते हैं या इन इन गमलों में प्लांट्स नहीं ग्रो होते हैं। तो आप देख पा रहे हैं इन सभी में अच्छे से मेरे प्लांट ग्रो हो रहे हैं और सारे गमले बाकायदा चल रहे हैं। तो आज मैंने विंटर वेकेशन का सही यूज़ किया है, जो मेरे पास मटेरियल था उससे मैंने कलर कर दिया है। अब जब कभी मुझे मौका मिलेगा तो इनके साथ ही मैं दूसरा कलर येलो कलर ट्राई करूँगी, तो इनका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही प्यारा लगेगा, वॉयलेट और येलो कलर। तो दोस्तों, इस तरीके के पेंट से आप लगभग एक लीटर से पंद्रह से बीस गमले पेंट कर सकते हो, है ना, बहुत लो कॉस्ट वाला आइडिया। और दूसरी बात आपको मैं राय देना चाहूँगी कि आप जब भी कलर करो अपने पोट्स के, तो किसी पॉलीथीन या जैसे मैं ये फाइबर शीट के ऊपर मैंने सारे गमले रखे, उस तरीके से करें ताकि फाइबर शीट को अपन धो सकें, अपना जो फर्श है वो ख़राब नहीं हो। तो आप पेंट करते समय इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपकी जो पोट है वो बहुत ही खूबसूरत लगेगी। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फिर भी अगर कोई क्वेरी हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching. Bye.